Hello friends, नमस्कार। Latest stock update में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं kriti industries India limited की। दोस्तों ये स्टॉक की अगर हम देखें तो रिटर्न तो बहुत ज़्यादा नहीं दिया है अपने शेयर होल्डर को। जब से ये लिस्ट हुआ है, अगर हम देखें 2021 में लिस्ट होती हुई नजर आई ये company Kriti industries India limited. उसके बाद से अगर हम देखें तो अब तक बहुत कुछ यहाँ पे रिटर्न देखने को नहीं मिल रहा है। मैक्सिमम जो यहाँ पे रिटर्न है 13% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे 5 इयर्स की बात करें तो यहाँ पे 13% का है और 1 ईयर की बात करें तो 28% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन 1 ईयर से इस स्टॉक के अंदर कंटिन्यू तेजी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखो कि बेसिकली लो लगाया था 88 रुपया 40 पैसा का और यहाँ पे हाई लगा रखा है 182 रुपया का। दोस्तों अगर आप देखें यहाँ पे तो एक साल में स्टॉक अपसाइड दिखाया है और अपसाइड अगर हम देखें तो यहाँ पे 182 रुपया तक ये स्टॉक ऑलरेडी टच कर चुका है। लेकिन अभी के टाइम पे अगर हम बात करें फरवरी से स्टॉक में गिरावट थोड़ा सा देखने को मिला है, तो एक तरह से ये मार्केट की गिरावट की वजह से हुआ है। यहाँ पे जो अभी के टाइम पे जो इलेक्शन है उसकी वजह से यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रहा है स्टॉक में। यहाँ पे एक तरह से गिरावट नहीं कह सकते, एक तरह से कंसोलिडेशन कह सकते हैं इस कंपनी का। और आप देख सकते हैं 123 रुपये के करीब नीचे गिरा था 13 मार्च 2024 को। उसके बाद इस स्टॉक में थोड़ी सी अपसाइड भी देखने को मिल रहा है और कंसोलिडेट कर रहा है ये स्टॉक। तो I hope कि यहाँ से अपसाइड दिखाए, लेकिन यहाँ पे क्या होता है जो आगे मैं वीडियो में बात करूंगा, यहाँ पे पूरी डिटेल्स दिखाऊंगा आपको। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे इनका जो ब्रांड नेम है कस्ता पाइप्स करके यहाँ पे ब्रांड नेम इस कंपनी का चलता है। और इनका जो बिजनेस है बेसिकली पाइप से रिलेटेड बेसिकली बिजनेस करते हैं। सेंट्रलाइज्ड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है इनके पास, 15 plus state and union territories में प्रेजेंस है। 32 plus acres state of the art plants यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 40 प्लस ईयर्स यहाँ पे ट्रस्ट लाइबिलिटी यहाँ पे देखने को मिलता है। Agriculture, micro irrigation, building and infrastructure, industrial solution, इनके प्रोडक्ट ये सब सारी चीज़ों में यूज होता हुआ नजर आता है। दोस्तों इनके बहुत सारे बड़े बड़े क्लाइंटेल आपको देखने को मिलेंगे। गेल की बात कर ले, HFCL, Indian Oil, Adani gas की बात करें, टाटा प्रोजेक्ट्स की बात कर ले, Airtel, Digital Life, Gujarat gas, Jindal steel and power, Bhartiya, तो ये सब L&T, Reliance communication, ये सारे इनके क्लाइंट्स यहाँ पे इनकी पोर्टफोलियो में देखने को मिल रहा है। तो पोर्टफोलियो तो काफ़ी औसम है कि क्लाइंट इसके बहुत बड़े बड़े क्लाइंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन कंपनी कैसी है उसके बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है दोस्तों। लेकिन कंपनी के बारे में हम आपको बताएं, पूरी डिटेल्स बताएं, उससे पहले दोस्तों यहाँ पे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें जिनके उनसे को भी ये सारी चीज़ें जानकारी प्राप्त हो पाए। तो दोस्तों अब चलते हैं, बात करते हैं kriti industries India limited की।
और ये कंपनी बेसिकली penny stock वाली कंपनी है। आप देख सकते हैं मार्केट कैप मात्र यहाँ पे 676 करोड़ का देखने को मिलता है। तो हम कह सकते हैं कि ये स्टॉक एक तरह से penny stock ही है, लेकिन यहाँ पे इसकी प्राइस है जो पेनी नहीं रह के एक अपसाइड में प्राइस अभी आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों कीर्ति मैन्युफैक्चरिंग यानी kriti industries की अगर हम बात करें तो प्रीमियम क्वालिटी पाइपिंग प्रोडक्ट्स से काम करती है एंड सॉल्यूशन है एक्सेसरीज से, जो गैस पाइप्स में यूज होता है, टेलीकॉम में यूज होता है। सबमर्सिबल पाइप्स की अगर हम बात कर रहे हैं और यहाँ पे केजिंग पाइप्स की बात कर लें यहाँ पे तो potable water supply, irrigation, building construction and infrastructure, ये सब सारी चीज़ों में ये कंपनी अपना प्रोडक्ट यूज करती हुई नज़र आती है। दोस्तों अभी के टाइम पे अगर स्टॉक का पी आप देखोगे तो मार्केट के पी से इसका पी अभी भी कम है और इंडस्ट्रीज़ के पी यहाँ पे 32 पे, लेकिन इनका 19 पे ही देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू 28 रुपया 30 पैसा का देखने को मिल रहा है। डिविडेंड कंपनी किसी भी प्रकार का पे नहीं करती। फेस वैल्यू 1 रुपया का है। कंपनी का ROC और ROE ये दोनों चीज़ें निगेटिव में है, जो मुझे बहुत ख़राब लगता है। यहाँ पे इस कंपनी का जो एक तरह से देखें तो ROC और ROE उतना अच्छा नहीं है। और EPS 7 रुपये के करीब करीब आपको 6 रुपया 92 पैसा जनरेट करती है, तो करीब करीब आप कह सकते हैं कि 7 रुपया पे जनरेट करती है। और इनके पास 136 करोड़ का रिजर्व्स है और डेप्ट 116 करोड़ का देखने यहाँ पे डेप्ट टू इक्विटी देखोगे तो 0.82 का है, तो ठीक ठाक है। डेप्ट टू इक्विटी इतना भी ख़राब नहीं है। लेकिन यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर है जो एक बहुत अच्छी खासी होल्डिंग यहाँ पे रखे हुए नजर आते हैं। 66.4% की होल्डिंग प्रमोटर इस कंपनी के अंदर होल्डिंग किए हुए हैं। और दोस्तों अगर आप बात करो ग्राहम नंबर की तो 66 पे आपको देखने को मिल रहा है, पेट्रोस की 4 पे, तो जो उतना अच्छा रेटिंग नहीं है। और FIS इसके अंदर माइनस की होल्डिंग रखे हुए नजर आते हैं। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशंस की यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो खास करके अगर हम देखें तो रिसेंटली मार्च 2024 के अंदर FIS अपनी होल्डिंग 0.15% से घटा के 0.01% कर दिए हैं। तो ये एक तरह से निगेटिव पॉइंट है कि यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशंस अपनी होल्डिंग कम करते हुए नजर आए हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें तो जो रिटेल इन्वेस्टर है उनकी होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ नजर आया है। लेकिन प्रमोटर की होल्डिंग में यहाँ पे बहुत कुछ चेंज देखने को नहीं मिलता। प्रमोटर स्टेबलिश है और यहाँ पे प्रमोटर बिल्कुल कह सकते हैं कि स्टेबल है और अपनी कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा ये ट्रस्ट बनाए हुए हैं। इनको पता है कि मेरी कंपनी ग्रो करेगा और अपनी होल्डिंग बरकरार रखे हुए नज़र आते हैं। अगर हम बात करते हैं इस कंपनी की क्वार्टरली रिजल्ट्स की, दिसंबर क्वार्टर की रिजल्ट्स की, तो इनके एक तरह से अगर आप देखोगे तो इनके जो सेल्स है Q3 quarter में डाउन गया था, तो यहाँ पे सेल्स तो डाउन हुआ 256 करोड़ से घट के 242 करोड़ पे आ गया।
लेकिन मार्जिन यहाँ पे 4% से बढ़ के 7% पे हो गया। सेल्स तो डाउन हुआ लेकिन मार्जिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ गया, जिसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट है जो 4 करोड़ 55 लाख से बढ़ के 7 करोड़ 96 लाख हो गया। यानी Q3 quarter का है कुल मिला के बहुत अच्छा रहा इस कंपनी के शेयर होल्डर के लिए। दोस्तों यहाँ पे आने वाले Q4 quarter का रिजल्ट्स आने वाला है बहुत जल्द। कंपनी यहाँ पे अनाउंसमेंट करेगी अपनी Q4 quarter के रिजल्ट्स की। अब देखने वाली बात होगी कंपनी यहाँ पे किस प्रकार के प्रॉफिट करती है। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी अगर आप देखोगे FY24 के अंदर कंपनी 34 करोड़ का प्रॉफिट करती हुई नजर आ रही है और 860 करोड़ का सेल्स करती हुई नजर आ रही है। जो पिछले अगर हम ईयर की बात करें तो 23 करोड़ का कंपनी ने यहाँ पे लॉस करती हुई नजर आ रही है। तो अब कंपनी यहाँ पे अपने आप को रिकवर करती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ से क्या हो सकता है कि इनकी एक तरह से ग्रोथ स्ट्रेटजी एक तरह से हो सकता है और यहाँ पे ये कंटिन्यू यहाँ से ग्रो कर सकती है कंपनी। कंपनी अगर यहाँ पे कंटिन्यू प्रॉफिट करती है तो शेयर प्राइस में अपसाइड आपको देखने को कंटिन्यू मिल सकता है। दोस्तों बैलेंस शीट भी देखें तो बैलेंस शीट भी उतनी भी बुरी नहीं है जितनी होनी चाहिए। कंपनी की जिस लेवल की कंपनी है उसके अकॉर्डिंग एक तरह से देखें इनके पास रिजर्व्स ज़्यादा है, इनकी बोरोइंग कम है यानी डेप्ट कम है। साथ में यहाँ पे CWIP में भी काम कर रहे हैं साथ टाइम टू टाइम, और यहाँ पे कंपनी का टोटल एसेट्स एंड लायबिलिटी ये सारी चीज़ें इंक्रीज होता हुआ नज़र आता है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि कंपनी ठीक ठाक है। आने वाले समय में ये 200 रुपया बहुत जल्द टच कर सकती है, यानी एटलीस्ट मुझे जो लगता है 6 महीने में ये स्टॉक 200 रुपया तक पहुंच सकती है, क्योंकि यहाँ पे 600 करोड़ के अभी करीब करीब इसका मार्केट कैप है और यहाँ पे कंपनी का जो प्रॉफिट है वो कंटिन्यू अच्छा आ रहा है अभी के टाइम पे। खास करके देखें तो ग्रो की है Q3 में, अगर Q4 में भी इस तरह से ग्रो करती है, अगर इनका रिजल्ट पे आपको फोकस करना है, अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो डेफिनेटली ये 200 रुपया बहुत जल्द क्रॉस कर सकती है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और यहाँ पे किसी भी प्रकार का बाय एंड सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।